सो, दोस्तों मैं आज के इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूं कि phonepe में आप bank account kaise आप add कर सकते हैं, कैसे आप यूपीआई पिन सेट कर सकते हैं, सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। अगर आप phonepe में bank account add कर रहे हैं और आपको किसी भी तरीके का एरर आ रहा है या आपको ऐड नहीं हो पा रहा है तो मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे आपको ऐड करना है, कैसे यूपीआई पिन सेट करना है, टोटल प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो इसके लिए जो है आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए और अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। तो phonepe में bank account add करने के लिए सबसे पहले आपको phonepe एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। जैसे ही आप ओपन करेंगे आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो सबसे पहले करना क्या है, लेफ्ट साइड में आपको जो है एक प्रोफाइल का आइकन दिख जाएगा, इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे सबसे पहले एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा bank account का, तो आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा ऐड न्यू bank account, तो आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे काफ़ी सारे बैंक का नाम शो कर जाएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे State Bank of India, Punjab National Bank, Paytm Payment Bank, Bank of India, Bank of Baroda, Central Bank of India, काफ़ी सारे बैंक का नाम आ जाता है। अगर आपका bank account जो भी बैंक में है यहाँ पे नाम नहीं शो कर रहा है तो आप यहाँ पे सर्च भी कर सकते हैं। देख सकते हैं सर्च बाय बैंक नेम, तो यहाँ पे बैंक का नाम आप सर्च कर सकते हैं। जैसे कि हम यहाँ पे सर्च कर लेते हैं सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया, तो देख सकते हैं यहाँ पे कुछ इस तरीके से आ चुका है सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया। तो हमारा bank account Central Bank of India में है, तो हम इस तरीके से बैंक का नाम सर्च कर लिए हैं। अब हम इस पर क्लिक करते हैं। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे फाइंडिंग अकाउंट लिख करके आ जाएगा और देख सकते हैं अकाउंट लिंक्ड सक्सेसफुली, यानी कि अकाउंट जो है सक्सेसफुली ऐड हो चुका है। देख सकते हैं यहाँ पे लिख करके आ चुका है अकाउंट एडेड सक्सेसफुली, यानी कि bank account सक्सेसफुली ऐड हो गया है। और यहाँ पे देख सकते हैं बैंक का नाम भी लिखा हुआ आ जाता है और अकाउंट का जो है लास्ट का फोर डिजिट नंबर भी शो कर चुका है। अब मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं कि जब आप phonepe में first time bank account add करेंगे तो आपको यूपीआई पिन सेट करना होगा, जो कि आपको यहाँ पे जो है डन का जो ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पे आपको सेट यूपीआई पिन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। जब आप phonepe में first time bank account add करेंगे तो नीचे सेट यूपीआई पिन का ऑप्शन देखने को मिलेगा, क्योंकि आप phonepe से किसी को भी पैसे आप ट्रांसफ़र करेंगे तो आपसे यूपीआई पिन मांगा जाएगा, तो इसलिए आपको सबसे पहले यूपीआई पिन सेट करना होता है। तो देख सकते हैं यहाँ पे डन का ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ पे रीसेट पिन का ऑप्शन आ रहा है। तो चाहे आप रीसेट पिन पे क्लिक करें, चाहे आप सेट पिन पे क्लिक करें, दोनों में सेम प्रोसेस है। तो अगर आपको सेट यूपीआई पिन का ऑप्शन आ जाता है तो आपको उसी पे क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पे क्लिक कर देंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एटीएम कार्ड का लास्ट का सिक्स डिजिट नंबर डालने का ऑप्शन आ जाता है। तो यहाँ पे जो है आपको अपने एटीएम कार्ड का लास्ट का सिक्स डिजिट नंबर डाल देना है और एटीएम कार्ड का एक्सपायरी मंथ और एक्सपायरी ईयर यहाँ पे डाल देना है। और मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं कि आप जो bank account add कर रहे हैं तो हो सके आपके bank account में, यानी कि किसी किसी बैंकों में आधार कार्ड का भी ऑप्शन आ जाता है, यानी कि आप आधार कार्ड से भी यूपीआई पिन सेट कर सकते हैं।
आप आधार कार्ड और डेबिट कार्ड का दोनों ऑप्शन आता है, तो आप चाहे तो आधार कार्ड से भी सेट कर सकते हैं, नहीं तो आप डेबिट कार्ड से सेट कर सकते हैं। लेकिन जो bank account हम ऐड किए हैं इस बैंक में आधार कार्ड का ऑप्शन नहीं है, तो आपको देखना है कि जो bank account आप ऐड कर रहे हैं उस बैंक में आधार कार्ड का ऑप्शन है कि नहीं है। अगर है तो आप आधार कार्ड से कर सकते हैं, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है, आप डेबिट कार्ड से भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको जो है डेबिट कार्ड का लास्ट का जो है सिक्स डिजिट नंबर डाल देना है और एक्सपायरी मंथ एक्सपायरी ईयर डालना है और नीचे एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा, देख सकते हैं प्रोसीड का, तो आपको प्रोसीड पे क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे ओटीपी डालने का ऑप्शन आ जाएगा, तो यहाँ पे आपको ओटीपी डाल देना है। ओटीपी जो है आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे रिसीव हो जाएगा बैंक की तरफ से, जो कि देख सकते हैं इंटर छः डिजिट बैंक ओटीपी। तो यहाँ पे आपको ओटीपी डाल देना है, नहीं तो ओटीपी ऑटोमेटिक डिटेक्ट हो जाता है। और उसके बाद जो है नीचे एक ऑप्शन मिल जाएगा राइट का, तो राइट पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे यूपीआई पिन सेट करने का ऑप्शन मिल जाएगा, तो देख सकते हैं set four digit UPI pin. तो यहाँ पे जो है अपने अकॉर्डिंग फोर डिजिट का या सिक्स डिजिट का यूपीआई पिन सेट कर लेना है, क्योंकि किसी किसी बैंकों में सिक्स डिजिट का भी ऑप्शन आता है। तो देखना है कि आपको कितने डिजिट का ऑप्शन आ रहा है। तो यहाँ पे सिक्स डिजिट या फोर डिजिट का यूपीआई पिन सेट कर लेना है। जो आप यूपीआई पिन रखना चाहते हैं यही यूपीआई पिन से आप पैसे ट्रांसफर कर पाएंगे। तो यहाँ पे आपको यूपीआई पिन सेट कर लेना है और नीचे राइट का ऑप्शन मिल जाएगा, राइट पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद जो है आपको दोबारा से यूपीआई पिन सेट करने का ऑप्शन आ जाएगा, यानी कि कंफर्म यूपीआई पिन। तो दोबारा से सेम यूपीआई पिन डाल देना है और नीचे राइट का ऑप्शन मिल जाएगा, राइट पे आप क्लिक कर देंगे, आपका जो है यूपीआई पिन सक्सेसफुली सेट हो जाएगा। और उसके बाद जो है आपका bank account successfully PhonePe में ऐड हो जाएगा। तो उसके बाद आपको क्या करना है, सीधे आपको बैक आ जाना है होम पेज पे, और जैसे ही आप होम पेज पे आ जाएंगे आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो अब यहाँ पे आपका जो है bank account successfully add हो जाएगा। जैसे कि अगर आप इस पर क्लिक करेंगे, इस पर क्लिक करने के बाद आप bank account का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा कि आपका bank account successfully add हो गया है, यहाँ पे शो कर जाएगा। तो आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि टू मोबाइल का ऑप्शन मिल जाता है, इस पर क्लिक करके आप मोबाइल नंबर के थ्रू पैसे ट्रांसफर कर सकते हैं। टू बैंक का ऑप्शन मिल जाता है, इस पर क्लिक करके आप bank account number के थ्रू पैसे ट्रांसफर कर सकते हैं। और यहाँ पे चेक बैलेंस का ऑप्शन मिल जाता है, इस पर क्लिक करके आप अपना बैंक बैलेंस चेक कर सकते हैं। तो आप कुछ इस तरीके से phonepe में bank account add कर सकते हैं। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, bye.